हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। आ, स्वागत है आपका Bhungu GS YouTube channel पर। आज मैं आपसे एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ। Delhi University के अंदर एक कॉलेज है, Rajdhani College, और इसमें जो है वो Assistant Professor की रिक्रूटमेंट जो है वो हो रही है। और इसमें जो है छः छः दो हज़ार चौबीस जो है वो लास्ट डेट रहेगी अप्लाई करने के लिए। और अप्लाई करने के लिए जो वेब लिंक रहेगा वो ये वाला है, आप इस पर जा कर के जो है वो क्लिक कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर कॉलेज की साइट पर भी जो है वो आपको ये एडवर्टाइजमेंट दिख जाएगी। इसमें एक आईडी बनाना होती है, फिर आपका जो है वो आ, पूरा का पूरा जो है डैशबोर्ड पे शो हो जाता है कि कहाँ पे कौन सी वैकेंसी निकली है, ठीक है। बेसिक पात्रता जो है वो पीएचडी और नेट है, नेट भी है तब भी भर सकते हैं और पीएचडी है तब भी आप डीयू में अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ जिन सब्जेक्ट्स के अंदर वैकेंसीज निकली है वो केमिस्ट्री के अंदर जो है वो केमिस्ट्री के साथ ग्यारह टोटल जो है वो सब्जेक्ट्स के अंदर वैकेंसी है डिपार्टमेंट में। और इसमें जैसे टोटल वैकेंसीज जो है वो सिक्सटी टू वैकेंसीज हैं। आ, मैं एक बार डिपार्टमेंट गिना देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेकर के देख सकते हैं। केमिस्ट्री के अंदर जो है केमिस्ट्री में निकली है, कॉमर्स में है, कंप्यूटर साइंस है, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, हिंदी है, हिस्ट्री है, मैथमेटिक्स, फिजिक्स और एनवायरनमेंट साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। तो इसमें टोटल जो है जैसे केमिस्ट्री के अंदर नाइन वैकेंसी है, कॉमर्स में फोर्टीन है और कंप्यूटर साइंस के अंदर जो है वो टू है, इकोनॉमिक्स के अंदर फाइव है और इंग्लिश के अंदर भी फाइव वैकेंसी है। हिंदी में आपको तीन देखने को मिलेंगी, हिस्ट्री के अंदर सात है, मैथमेटिक्स में ग्यारह है और फिजिक्स के अंदर आपको एक वैकेंसी देखने को मिलेगी जो ईडब्ल्यूएस की है और एनवायरमेंटल साइंस के अंदर भी ईडब्ल्यूएस की एक वैकेंसी है। इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जनरल में दो है और ओबीसी के अंदर दो है, तो चार वैकेंसी है, टोटल सिक्सटी टू हुई। अब आपको जो है वो मैं जो प्रोसेस है वो भी दिखा देता हूँ। बेसिक क्वालिफिकेशन यहाँ दे, दे रखी है कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए 55 परसेंट के साथ। अगर आप रिजर्व कैटेगरी के अंदर है तो आपका 50 परसेंट भी चल पड़ेगा, ठीक है। और इसके अलावा आपके पास यूजीसी नेट होना चाहिए या सीएसआईआर का नेट होना चाहिए। और इसके अलावा अगर दूसरी आप देखते हैं तो और के अंदर एक और कंडीशन दे रखी है, अगर आपकी पीएचडी है तो भी आप जो है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, भले ही आपके पास नेट जो है वो ना हो। और नेक्स्ट जो हम लोग इसका कैसे प्रोसेस होता है तो वो चीज़ भी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे जैसे एकेडमिक जो एपीआई स्कोर बनता है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। ग्रेजुएशन के जो है वो अगर आपके 80 परसेंट है आपको 21 मार्क्स जुड़ेंगे। अगर आपके 60 से लेकर के 80 तक है तो 19 मार्क्स जुड़ेंगे। और आपके 55 से 60 के करीब है तो 60 तक है तो 16 मार्क्स जुड़ेंगे। ये ग्रेजुएशन की बात कर रहा हूँ मैं बीए की। और साथ में अगर 45 से पचपन है तो आपके 10 मार्क्स जुड़ने वाले हैं, ठीक है।
पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करूं दोस्तों तो पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर अगर आप 80 एबव है या 80 है तो 25 मार्क्स जुड़ने वाले हैं। 60 से लेकर 80 तक आपके जो है वो 23 मार्क्स जो है वो जुड़ने वाले हैं। और अगर आप एस सी एस टी से हैं तो भी आपके जो है वो 20 मार्क्स जुड़ेंगे 50 मार्क्स के लिए, ठीक है, 50% के लिए। एम है तो एम के लिए जो है वो सात मार्क्स है और सात सिक्सटी या सिक्सटी से अबव के लिए, और फिफ्टी फाइव के लिए जो है वो फाइव मार्क्स जुड़ने वाले हैं। पीएचडी के सीधे ट्वेंटी फाइव मार्क्स का जो है आपको बेनिफिट मिलता है। नेट और जेआरएफ है तो दस मार्क्स मिलने वाले हैं, और सिंपल अगर नेट है तो उसके एट मार्क्स हैं। तो ये पूरा एपीआई स्कोर बनता है। एक बात ध्यान रखिए, जिन भी लोगों का जनरल कैटेगरी से होता है, अगर उनका एपीआई स्कोर 50 परसेंट से नीचे बनता है तो वो लोग जो है वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जब आप इसके लिए अप्लाई करेंगे तो उसके बाद जो है वो आपको एक जो है वो डॉक्यूमेंटेशन के लिए जो है शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, और उसके पश्चात आपको आपकी मेल के ऊपर ही जो है वो एक अप्लाई करने के लिए मतलब जो है कॉल लेटर आएगा और आपका आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको जो है वो वीडियो जो है वो इन्फॉर्मेशन, हाँ एक और शेयर करने के लिए बच गया। अगर आपके रिसर्च पेपर है ना तो एक रिसर्च पेपर के दो मार्क्स मिलेंगे और आ, उसमें भी जो है वो हाईएस्ट जो है वो छः मार्क्स लग सकते हैं। टीचिंग एक्सपीरियंस अगर आपके पास है और पोस्ट डॉक्टरल एक्सपीरियंस अगर है तो तो आपके जो है वो दस मार्क्स जुड़ने वाले हैं। और इसके अलावा नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड के लिए, स्टेट लेवल के अवार्ड के लिए तीन और दो मार्क्स का क्राइटेरिया रहता है। तो ये टोटल जो है वो हंड्रेड परसेंट का होता है। अगर आप ये सारी, अगर ये नहीं भी है नीचे वाला, तब भी आप जो है वो फॉर्म फिल कर सकते हैं उसके लिए। तो इस तरीके से आपका एपीआई स्कोर जो है वो बनता है और ये आपका पूरा जो है वो हंड्रेड मार्क्स का रहता है, ठीक है। और इसके जैसे मैंने बता दिया कि एकेडमिक स्कोर 84 का बनता है, रिसर्च पब्लिकेशन 6 मार्क्स का है, टीचिंग एक्सपीरियंस 10 मार्क्स का है, टोटल आपका 100 मार्क्स हो जाता है, ओके। अब जो है हम लोग इसके अलावा मैंने आपको सारी कंडीशंस जो है वो इसकी बता दी है और ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं। अगर ये चीज़ें आप फुलफ़िल कर रहे हैं, आपकी मास्टर डिग्री है विद 55 परसेंट, एस सी के अंदर 50 परसेंट, ठीक है। और उसके अलावा जो है अगर आप नेट क्वालिफाई है या आप सिर्फ पीएचडी है आपके पास, नेट नहीं है, तो भी आप फिल जो है ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये फिल करने के लिए मैं आपको साइट बता दिया, मैंने आपको साइट बता दी है, डीयू की साइट पर जाना है, वहाँ पे जा कर के जो है वो आप इस चीज़ को फिल कर सकते हैं। तो thank you so much, जय हिंद जय भारत दोस्तों। और लाइक और सब्सक्राइब जो है वो ज़रूर करना है और हो सके तो शेयर भी कर दो। Thank you so much, जय हिंद।